नमस्कार दोस्तों, हर वीडियो की तरह इस वीडियो में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में छत वाले यानी ceiling fan के जो तीन वायर बाहर निकले होते हैं उनमें से कॉमन रनिंग स्टार्टिंग पहचानना बताऊंगा। किन किन वायर पर कैपेसिटर का कनेक्शन होगा और कहां कहां पर सप्लाई यानी करंट का वायर जुड़ेगा। आज के इस वीडियो में केवल multimeter से कॉमन रनिंग स्टार्टिंग पहचानना बताऊंगा। यदि सीरीज से आप पहचानना सीखना चाहते हैं तो दूसरी वीडियो आपको देखनी पड़ेगी। इस तरह से आपको multimeter लेना है और multimeter अभी आप कंडीशन में है, multimeter को चालू कर लेना है। चालू करने के बाद कंटिन्यूटी रेंज पर इसको सेट करना है। देखिए यह कंटिन्यूटी रेंज है। अब दोनों प्रोब को आपस में शॉर्ट करने पर बीप की आवाज़ आनी चाहिए। बारी बारी से सभी वायरों को टच करना है, यानी जो multimeter का प्रोब है सभी वायरों पर टच करेंगे और इसकी जो रीडिंग आएगी कॉपी और पेन की सहायता से लिखते जाएंगे। देखिए ये तीन जो वायर निकले होते हैं, यदि आपको मालूम है कलर से तो कोई बात नहीं है, यदि नहीं मालूम है तब आप इस तरह के multimeter का प्रयोग कर सकते हैं। यदि multimeter नहीं चलाना आता तो आपको सीरीज़ के लिए अगली वीडियो देखनी पड़ेगी। देखिए रेड और येलो पर टच करने पर देखिए 348 रीडिंग आ रही है। रेड और येलो यानी लाल और पीले वाले वायर पर टच करने पर इतना रीडिंग आ रही है। आपको पेन कॉपी लेकर के लिखते रहना है और लास्ट में इसकी पूरी रीडिंग नोट करने के बाद बताऊंगा कौन सा कॉमन है, कौन सा रनिंग है, कौन सा स्टार्टिंग है। देखिए रेड और येलो यानी लाल और पीले वाले की रीडिंग इतना है, उसको नोट कर लेना है आपको। अब इसी तरह से एक वायर इसमें से छोड़ देंगे, जैसे कि रेड और येलो पर लगाए थे। अब किसी एक वायर को छोड़ दीजिए। अब हम ब्लू को ले लेते हैं, येलो को पकड़े रहेंगे और ब्लू को ले लेंगे, रेड को छोड़ देंगे। अब इसकी रीडिंग भी नोट कर लेंगे, यानी ब्लू और येलो की रीडिंग जितना आ रही है उसको आपको, जैसे कि रेड और येलो की रीडिंग नोट किए थे उसी तरह से इसको भी नोट कर लेते हैं। ब्लू और येलो की यानी नीला और पीले वायर की जो रीडिंग आ रही है उसको नोट, देखिए एक बार पुनः से कन्फर्म कर लीजिए। ये देखिए पाँच सौ तिरसठ बासठ आ रही है, आपको उतना रीडिंग लिख लेना है। इसी तरह से आपको बारी बारी से स्टेप बाय स्टेप करते जाएंगे तो आपके समझ में ज़रूर आ जाएगा। देखिए अब हमने दूसरे वायर को ले लेते हैं, जैसे कि हमने अभी ब्लू वाले को और येलो वाले को लिए थे, अब ब्लू वाले को और रेड वाले को ले लेते हैं। इसकी रीडिंग भी 225 24 ऐसे आ रही है, इसको भी आपको पेन कॉपी में नोट कर लेना है। देखिए यहाँ पर इसकी भी रीडिंग नोट कर लेते हैं। अब आपको मेन पॉइंट बताऊंगा, यहीं पर आपको ध्यान देना है। इन सभी रीडिंग में जिन दो पॉइंट की रीडिंग सबसे ज़्यादा होगी वह कैपेसिटर के पॉइंट होंगे, यानी उन पॉइंट पर कंडेंसर जुड़ेगा। देखिए इसमें तीनों रीडिंग को मिलाएंगे और देखेंगे सबसे ज़्यादा कौन सी रीडिंग है। यहाँ पर देखिए बी और वाई यानी ब्लू और येलो पीले वाले तार की रीडिंग सबसे ज़्यादा है, इसलिए ए पॉइंट कैपेसिटर के हो गए हैं। इनको छोड़ करके जो तीसरा पॉइंट बच रहा है, बी और वाई को छोड़ करके तीसरा पॉइंट रेड बच रहा है, रेड वाला वायर कॉमन का होगा। अब कॉमन पता चलने के बाद हमको रनिंग और स्टार्टिंग पता करना है, यानी जिन दो वायरों की रीडिंग सबसे ज़्यादा है वहाँ पर कैपेसिटर का कनेक्शन होगा और तीसरा वायर जो बच रहा है वह कॉमन वाला वायर होगा। कॉमन वाला वायर पता करने के बाद आपको रनिंग और स्टार्टिंग पता करना है, यानी कॉमन वाले पर डायरेक्ट सप्लाई जुड़ेगी, यानी करंट वाला एक वायर डायरेक्ट वहाँ पर जुड़ेगा कॉमन वाले पर। अब कॉमन वाला वायर पता होने के बाद आपको रनिंग और स्टार्टिंग पता करना है, क्योंकि रनिंग वाले पॉइंट पर करंट वाला वायर जुड़ेगा, इसलिए आपको यदि ऐसा नहीं पता चल रहा है तो आपको पंखे को उल्टा और सीधा घुमाना है। कंडेंसर के किसी पॉइंट पर सप्लाई देने पर पंखा चलेगा, यदि सीधा चल रहा है तो उस वो रनिंग का पॉइंट है। यदि आपको ऐसे पता करना है तो आप देखिए एक बार और, आर कॉमन है, इसके बाद वाई की रीडिंग देखना है और बी की रीडिंग देखना है। कॉमन से यानी जिसकी रीडिंग सबसे ज़्यादा होगी वह रनिंग का पॉइंट होगा, वहाँ पर कैपेसिटर का पॉइंट और करंट वाला पॉइंट दोनों दिए जाएंगे। करंट का भी वायर जुड़ेगा और कंडेंसर का भी वायर उस पर जुड़ेगा। इस तरह से आप पता कर सकते हैं। कॉमन से जिसकी रीडिंग ज़्यादा है वह रनिंग का है और जिसकी रीडिंग कम है वह स्टार्टिंग का है। यहाँ देखिए आर वाई की रीडिंग ज़्यादा है, इसलिए वाई वाला जो येलो वाला है वह रनिंग है और ब्लू वाला स्टार्टिंग है। इस तरह से आपको अच्छे से पता कर लेना है कि कौन सा कॉमन है, कौन सा रनिंग है, कौन सा स्टार्टिंग। किसी भी प्रकार की यदि दिक्कत होती है तो आप कमेंट कर सकते हैं। इसी तरह से और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर करें।